आप अपने फैशन गेम को अप्गूरेट करना चाहते हो यह फैशन ट्रांस्फोर्मेशन चाहते हो और आपको यह समझ में नहीं आ रहा है कि आप शुरू कहां से करो तो हो सकता है कि आपको शुरुवात एक अच्छे से बेसिक वाडरोब को बिल्ड करके करना चाहिए और इस एपिसोड में हम उसी के बारे में बात करेंगे हम एक बेसिक वाडरोब बनाएंगे फ्रॉमें सक्राइच इस एपिसोड को हम दो पार्ट में बनाएंगे पार्ट वान में हम बात करेंगे अपर वेर बॉटम एप खास ख्याल रखेंगे हम इसमें ऐसे आइटम लेंगे जिसको कि हम ज्यादा ज्यादा चीजों के साथ पेर अप कर सके हैं इसके लिए हम कलर पैलेट रखेंगे न्यूट्रल न्यूट्रल कलर्स में आएंगे ब्लैक ग्रे वाइट नेभी ब्लू एंड ऑलिप ग्रेन नेक्स्ट पॉइंट है बजट अल्दो इसमें सारे लिए हुए आइटम का ट्रेंड से कुछ खास रिस्ता नहीं है तो इसको हम लॉंग टम तक यूज़ कर सकते हैं तो हम क्वालिटी के साथ कॉम्परमाइज नहीं करेंगे बजट हमारा ना जादा चीप होगा ना जादा एक्सपैंसिव होगा लेकिन अ आप अपने हिसाब से फिटिंग को देख सकते हो मैं सजेस्ट करूंगा ना जादा लूज ले ना जादा पूरा इसकीनि फिट ले आपको अपने फिटिंग को बीच में रखे यह सबसे पहले हम अपर वेर में बेशिक के बारे में बात करेंगे बेसिक टीज किसी भी style करके काफी cool और casual look create कर सकते हो और इससे आप layering करके भी use कर सकते हो तो basic teeth के list में पहला item है solid white t-shirt यह unique clothes है around 490 rupees इसकी fitting medium है and इसकी सबसे best बात है इसकी construction and fabric quality काफी fine है और यह समझ के लिए best list में दुसरी नमबर पे black t-shirt यह मैंने purchase किया street से around 250 rupees में इसकी fitting बहुत ही perfect है मेरी body पे अगें black color होने की बज़े से यह बहुत ही versatile item है इसे आप किसी भी चीजों के साथ pair up कर सकते हो यह सब के साथ चला जाएगा थर्ड नमबर पे solid gray t-shirt यह मैंने अचनेम से लिए around 390 rupees में इसकी fitting और fabric quality अच्छी है and gray color आपके body shape को enhance करता है इसे आप किसी भी dark lower के साथ pair up कर सकते हो फूर्थ नमबर पे solid navy t-shirt यह मैंने यूणी क्लो से लिए around 490 rupees white color की तरह ही यह भी काफी versatile है and navy color आपकी लुक को थोड़ा सा cool और classy की तरह सिप्ट कराएं फिफ्ट और लास्ट है एक olive t-shirt यह भी मैंने यूणी क्लो से लिए around 490 rupees में इसकी सबसे best बात है यह color काफी modern color है यह आपकी look को काफी minimalist बनाएगा और यह dark skin tone वाले logo के लिए perfect है आप इसको किसी भी light color lower के साथ pair up कर सकते हो अपर वेर में next है shirt shirt अपर वेर का एक बहुत ही important garment section एक अच्छा shirt आपके look में class add कराएगा shirt में first item है plain white shirt यह मैंने लिया H&M से around 1300 rupees में इसमें यूज हुआ cotton blend काफी अच्छे quality का यह आपको काफी premium feel दिलाता है और again white color होने के वज़े से काफी versatile है इसे आप almost किसी भी lower के साथ pair up कर सकते next item है solid black shirt यह मैंने UCB से लिया है around 1300 rupees में and इसको आप इसकी best बात है इसको आप casual यह formal दोनों तरीके से आप इसको style कर सकते हूं personally मैं इसको party wear के लिए इस्तेमाल करता हूं UCB अपने vibrant color की बज़े से जानने वाला एक बहुत ही known brand है और यह shirt 100% true charcoal black shirt है market में same range में ऐसे बहुत सारे black shirt है जो कि बहुत ही shiny और glossy feel दिलाता है जो कि आपको नहीं लेना है वह थोड़ा सा cheap feel कराता है तीसरे नमबर पर है एक casual shirt यह मैंने H&M से लिया है around 1300 रूपीज में यह पिछले दोनों shirt से थोड़ा सा अलग है यह आपके look को थोड़ा सा casual और थोड़ा सा laser look की तरफ सिप्ट कराएगा और इसकी fabric काफी shocked और silky है जो कि आपकी body पे बहुती fine drape बनाएगा और यह best है spring summer season की अपर वेर में next item है hoodie यह मैंने लिया है H&M से रॉन 1900 रूपीज में इसकी style काफी basic है यह hoodie आपके look को थोड़ा सा hip hop style या street wear style में सिप्ट कराएगा fabric थोड़ा सा heavy है ताकि यह आपको autumn winter season में आपके body temperature को काफी warm रख सके अपर वेर में last item है turtle neck और high neck यह काफी trendy item है यह आपके look को काफी professional और classy बनाता है और सारी fashion model के wardrobe का सबसे important item है यह इसको मैंने H&M से buy किया है around 1900 रूपीज में और यह autumn winter season का perfect base layering item है यह अगें darker gray color होने के बिएसे काफी versatile है इसको आप किसी भी light color bottom wear के साथ pair up कर सकते हूँ तो next है bottom wear and bottom wear का पहला item है solid black jeans अगर आपके पास solid black jeans है तो आपको pair up करने में गलतिया होने चांसे से बहुत ही कम है क्योंकि एक solid black jeans को आप किसी भी outer wear या upper wear के साथ pair up कर सकते हो और यह jeans मैंने लिया red tape से around 1000 रूपीज में और इसमें कोई भी extra detail नहीं है और बहुत ही basic और solid design है इसके बजाए से jeans कापी versatile हो जाता है लिस्ट में next item है एक solid blue jeans यह मैंने UCB से लिया है around 2200 रूपीज में इसकी construction quality and fabric quality बहुत ही अची है यहाँ पे UCB का color science दिख रहा है true vibrant color इसको आप किसी भी light color upper wear के साथ pair up कर सकते हो लिस्ट में तिस्टे नंबर पर है worst denim jeans यह मैंने लिया है पेपे से around 1900 रूपीज ओफर में वास्ट होने की बज़े से इसकी color जाने की chances बहुत एक कम है इससे आप इसको long term तक use कर सकते हो इसको आप किसी भी faded street wear look में style कर सकते हो हमारा पूरा bottom wear section अगले item के बेना अधूर आए chinos यह मैंने लिया UCB से around 2200 रूपीज के असपस chinos को आप casual as well as formal wear look के साथ pair up कर सकते हो यह आपकी look को कापी clean और sharp बनाएगा again इसका color और construction कापी premium अब हम बात करेंगे outerwear basically outerwear आपकी look को complete करता है आपको under dressed से well dressed men मनाता है outerwear list में पहला item है leather jacket यह मैंने वैन उसेंस से लिया around 4000 रूपीज में इस not a 100% pure leather jacket बट बजट के हिसाब से इसकी quality construction और trims बहुत ही premium है यह आपको instant rich confident और bold रूप देता है इसको आप white shirt के साथ pair up कर सकते हो लिस्ट में next item है denim jacket denim jacket आपके overall look को street wear और hip hop vibe देगा faded होने के बज़े से इसको style करने में कोई दिक्कत नहीं होगी आप इसको किसी भी light या dark bottom wear के साथ pair up कर सकते हो इसको मैंने लिया जारा से around 2300 उपीस में लिस्ट में तिसने नमर पे bomber jacket अगर आपको cool और classy look ज्यादा पसंद है instead of street wear look तो bomber jacket आपके लिए perfect option तो निट्रल कलर होने के बज़े से आप इसको किसी भी solid basic chinos के साथ pair up कर सकते हैं again यह same piece है जो मैंने denim jacket के लिए use किया था यह two-in-one है और इसको मैंने जारा से 2300 में लिया है outerwear list का last item है sports coat या blazer इंडिया में जदातर लोग इसको blazer ही बोलते हैं तो फिलाल हम इसी नाम से बूलाएंगे एक blazer आपके look को professional और semi-formal दिखाता है आप इसको किसी भी solid basic tees या turtle neck के साथ pair up कर सकते हो यह मैंने लिया है H&M से around 1300 rupees में इसके साथ ही हमारा outerwear section भी यहीं कतम होता है और इस episode के part 2 में हम बात करेंगे shoes and accessories के बारे में जो कि बहुत interesting on important topic है तो उसे आप देखना मत भूलिए अगर link description में होगा यह यहां पर कहीं आई बटम में होगा यह यह आप thanks for watching see you soon तब तक के लिए stay stylish तक काथ तक के लिए एस देखना है